नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों आज पार्ट नंबर है 19। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे BA Hindi मॉडल क्वेश्चन के बारे में। ये video BA first year, second year, third year तीनों ईयर के छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में वो सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं जो पिछले कई सालों में कई बार रिपीट हो चुके हैं और आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल हैं। तो वीडियो को पूरा देखते रहिएगा, जिससे आपको बहुत सारी हेल्प मिल सके इस वीडियो से। इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं आपके आने वाले एग्जाम के लिए, इसीलिए मैं फिर से बोलूँगा कि वीडियो को बिना स्किप किए एक एक क्वेश्चन ध्यान से समझिएगा। मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि आने वाले एग्जाम में आपको इस वीडियो से बहुत सारे क्वेश्चन आपके जब एग्जाम होगा तो उसमें देखने को मिलेंगे। और ये वीडियो इंडिया के सभी यूनिवर्सिटी और सभी कॉलेज छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट हो, चाहे BA first year, second year, third year किसी भी ईयर के हों, क्योंकि हिंदी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो इंडिया के सभी यूनिवर्सिटी में लगभग कंपलसरी ही है। ठीक है, बिना देरी किए चलिए बात करते हैं पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन है कि हिंदी के प्रमुख प्रकार कितने हैं। दोस्तों ये आप सभी को मालूम कि बीए फर्स्ट ईयर में सारे क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव बेस्ड, यानी कि 100 नंबर का पेपर होता है, सारे क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव ही होते हैं, यानी कि एक क्वेश्चन होता है और चार ऑप्शन होते हैं, उसमें जो सही होता है उसे आप लोगों को ओएमआर सीट पे गोला करके फिल करना होता है। ओके, आप सभी को मालूम है सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में भी 10 से 20 क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव यानी मल्टीपल आते ही आते हैं, तो उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आया है, तो ऑप्शन आपको मिल जाएंगे 3, 4, 7, 10। तो निबंध के जो प्रमुख प्रकार हैं वो है 3, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा इसका ए नंबर। ठीक है, आने वाले दिनों में जब टेस्ट सीरीज स्टार्ट होगी तो इन सभी क्वेश्चन का आंसर आप सभी को बताना होगा, ये ध्यान में रखिएगा। जो भी क्वेश्चन आपको इंपॉर्टेंट लगे वो आप बेशक नोट डाउन कर लीजिएगा, जिससे आपको बाद में पढ़ने में आसानी होगी। ओके, अगला क्वेश्चन है कि निबंध में, हिंदी में निबंध रचना का प्रारंभ किस युग से स्वीकारा जाता है। तो ऑप्शन आपको मिल जाएंगे भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, प्रसाद काल और लास्ट ऑप्शन है यानी कि रासो काल। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा हिंदी में जो निबंध रचना का प्रारंभ हुआ था वो भारतेंदु युग से स्वीकारा जाता है, भारतेंदु युग से हुआ था, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा ए नंबर। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आ भी चुका है और इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान में रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निबंध का जन्मदाता किसे माना जाता है। नंबर एक है Nirala, B number Ramchandra Shukla, C number Jaishankar Prasad, D number है मोन्तेन को। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिंदी का जन्मदाता किसे माना जाता है, ध्यान में रखिएगा क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आया है, एक बार नहीं। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मोन्तेन। निबंध का जन्मदाता मोन्तेन को माना जाता है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निबंध को बिखरा चिथरा चिंतन किसने कहा। रामचंद्र शुक्ल ने, जयशंकर प्रसाद ने, लॉर्ड बेकन ने, महावीर प्रसाद ने। तो निबंध को बिखरा चित्रा चिंतन कहा था लॉर्ड बेकन ने, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा सी नंबर। ठीक है, राइट नंबर सी नंबर।
अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि शुक्ल युग के निबंधकार हैं, यानी कि इनमें से शुक्ल युग के निबंधकार कौन है? ऑप्शन आपको मिल जाएंगे माधव प्रसाद, बाबू गुलाब राय, चंदी चंडी प्रसाद और डी नंबर अंबिका दत्त। तो शुक्ल युग के जो निबंधकार हैं बाबू गुलाब राय हैं इनमें से, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा बी नंबर। ध्यान में रखिएगा ये सारे क्वेश्चन एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुके हैं, हो सकता है इस बार भी एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि द्विवेदी युग के निबंधकार हैं। ऑप्शन आपको मिल जाएंगे केशवदास, शिवपूजन सहाय, सी नंबर दिनकर और D number doctor Shyam Sundar Das. तो जो शुक्ल युग के निबंधकार हैं, सॉरी द्विवेदी युग के जो निबंधकार हैं इनमें से वो हैं श्री डॉक्टर श्याम सुंदर दास, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर, ठीक है, राइट आंसर डी नंबर। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भारतेंदु युग के निबंधकार हैं महादेवी वर्मा, प्रताप नारायण मिश्र, जैनेन्द्र कुमार और डी नंबर है कुबेर नाथ राय। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा भारतेंदु युग के जो निबंधकार हैं इनमें से वो हैं प्रताप नारायण मिश्र जी, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का बी नंबर। ओके, ध्यान में रखिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि अध्यापक पूर्ण सिंह किस युग के निबंधकार हैं? ऑप्शन आपको मिल जाएंगे छायावादोत्तर युग, छायावादी युग, द्विवेदी युग, भारतेंदु युग। तो जो अध्यापक पूर्ण सिंह हैं वो द्विवेदी युग के निबंधकार हैं, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो सी नंबर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट है, लिखा है कि युग प्रवर्तक निबंध के लेखक कौन है? नंबर एक महावीर प्रसाद द्विवेदी, राम वृक्ष बेनीपुरी, वियोग हरि और लास्ट ऑप्शन है इसमें से कोई नहीं। तो युग प्रवर्तक निबंध के लेखक महावीर प्रसाद द्विवेदी जी, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। वीडियो को बिना देरी किए हुए यानी बिना स्किप किए हुए वीडियो को पूरा ध्यान से समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो मैंने इंक्लूड किए हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निबंध के लिए अंग्रेजी का कौन सा शब्द प्रयुक्त होता है? ये एग्जाम में कई बार आया है क्वेश्चन, हमने खुद ही अब देखा है पर्सनली, क्योंकि क्वेश्चन पेपर हमको मिले थे उसमें देखा था ये क्वेश्चन आया था कि निबंध के लिए अंग्रेजी का कौन सा शब्द प्रयुक्त हुआ था। तो जो इन इंग्लिश में थोड़ा एक्सपर्ट है या इंग्लिश के बारे में थोड़ा उनको जानकारी है उनको तो मालूम है इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। ऑप्शन मिल जाएगा आपको इजी, ईवर, आई और एस से। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा लास्ट ऑप्शन यानी कि डी नंबर एस से, ठीक है। निबंध को इंग्लिश में एस से बोलते हैं, E double S A Y. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कौन सी रचना निबंध संग्रह है? अपनी अखबार, अपनी खबर, बी नंबर गद कुसुमावली और सी नंबर है मेरी असफलताएं, डी नंबर मेरा जन्म प्रवाह। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी गद कुसुमावली, ठीक है।
बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि छायावादी युग के निबंधकार कौन है इनमें से? तो जगमोहन, प्रताप नारायण मिश्र, वासुदेव शरण अग्रवाल और डी नंबर है अंबिका दत्त व्यास। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, छायावाद के निबंधकार जो हैं इनमें से वो है वासुदेव शरण अग्रवाल जी, सी नंबर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भारतेंदु युग कब से कब तक माना जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में, भारतेंदु युग कब से कब माना जाता है? द्विवेदी युग, छायावादोत्तर युग, ठीक है, आदिकाल, और इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में आते ही आते हैं कि कौन सा युग कब तक चला या कौन सा काल कब से कब तक था। ऑप्शन आपको मिल जाएंगे कि भारतेंदु युग कब से कब तक माना जाता है, तो इसमें मिल जाएगा 1870 से 1901, 1872 से 1880, 1873 से 1900 और लास्ट है 1900 से 1995। तो हम आपको बता दें इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा भारतीय युग सन 1873 से 1900 माना जाता है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। ठीक है, ध्यान में रखिएगा और आपको अगर नोट डाउन करना है तो नोट डाउन भी कर सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि द्विवेदी युग कब से कब तक माना जाता है? ऑप्शन आपको मिल जाएगा 1870, 1901, 1975 से 1880, 1873 से 1900 और 1900 से 1920। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा द्विवेदी युग 1900 से 1920 ईस्वी तक माना जाता है, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा डी नंबर। ओके, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। लिखा है शुक्ल युग कब से कब तक निर्धारित है? ऐसे भी क्वेश्चन हो सकते हैं कि शुक्ल युग कब से कब तक निर्धारित है, कब से कब तक माना जाता है। ठीक है, ऑप्शन आपको इसमें मिल जाएंगे 1920 से 1940, उन्नीस सौ सॉरी अट्ठारह सौ बहत्तर से 1880, 1873 से 1900 और अगला ऑप्शन है 1870 से 1995। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा शुक्ल युग सन 1920 से 1940 तक माना जाता है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। ठीक है, नोट डाउन कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कथात्मक निबंध किस युग में अधिक लिखे गए? प्रसाद युग में, भारतेंदु युग में, द्विवेदी युग में, शुक्ल युग में। तो जो सबसे ज़्यादा कथात्मक, ठीक है, निबंध लिखे गए थे वो भारतेंदु युग में लिखे गए थे, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भारतेंदु युग में, भारतेंदु युग में निबंध प्रचार प्रसार का मुख्य माध्यम क्या था? भारतेंदु युग में निबंध का प्रचार प्रसार करने का मुख्य साधन क्या था? ऑप्शन मिल जाएंगे लैपटॉप, कंप्यूटर, अभिव्यक्ति और समाचार। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा भारतीय युग निबंध का जो प्रचार प्रसार का मुख्य साधन था या मुख्य माध्यम था वो था समाचार। राइट आंसर इसका हो जाएगा डी नंबर। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि गोपाल दास गिरधर दास ने नहुस की रचना कब की? ऑप्शन मिल जाएंगे 1990 में, 1880 में, 1960 में, 1957 में। राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा डी नंबर। क्या हो जाएगा? डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा इसका।
बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतेंदु युग के निबंधों की मुख्य कमी अति सरलता थी, विषयों का अभाव, व्याकरण दोष था, हास्य व्यंग्य। तो जो भारतेंदु युग के निबंधों की जो मुख्य कमी थी वो व्याकरण दोष था, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा गया है, तो ध्यान में रखिएगा। राइट आंसर इसका हो जाएगा सी नंबर, व्याकरण दोष, ठीक है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भूदान यज्ञ किस विधा की रचना है? नंबर एक नाटक, निबंध, उपन्यास, प्रहसन। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भूदान यज्ञ की किस विधा की रचना है, यानी कि भूदान यज्ञ वो निबंध है, ठीक है। इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, ठीक है। दोस्तों मैं आपको बता दूं सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट थे इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में बस इतने मैंने क्वेश्चन इंक्लूड किए थे निबंध से रिलेटेड, जो कि आपके एग्जाम में छः से सात नंबर के आते ही आते हैं। अगर आप ये अच्छे से क्वेश्चन समझ के जाते वीडियो दोबारा देखते हैं और अच्छे से समझते हैं तो आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है ये सारे क्वेश्चन इस वीडियो के, तो ध्यान में रखिएगा। एग्जाम के टाइम एक बार फिर से वीडियो देख लीजिएगा तो आपको ध्यान में आ जाएगा, ठीक है। अगर आपका कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव, अगर कुछ आप मॉडल पेपर किसी सब्जेक्ट का चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा, उस पर मैं प्रोसेस करूंगा और आप तक वीडियो प्रोवाइड करूंगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा और ये सारे क्वेश्चन और आंसर सहित आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, तो उस पर जल्दी से जल्दी आप लोग ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पर सारे क्वेश्चन आंसर आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।